हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल Drishya's Online Gurukul में। तो आज का जो ये वीडियो है पेपर वन यानी कि प्राइमरी लेवल के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। ये हमारे तीस क्वेश्चन होंगे EVS के, जो कि ये वीडियो दो पार्ट में आएगा, फिफ्टीन फिफ्टीन क्वेश्चंस के दो वीडियोस होंगे। तो ये पहला वीडियो है, दूसरा वीडियो आपको मिल जाएगा, इसमें हम नीचे लिंक भी दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो ये जो क्वेश्चंस हैं सारे फैक्ट रिलेटेड क्वेश्चन हैं और ये पिछले कुछ सालों में आए हुए क्वेश्चन हैं, जो कि हो सकता है इस बार भी आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल सकते हैं। तो इनको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि अब एग्ज़ाम भी आ रहा है, तो देख लीजिए, हो सकता है कोई क्वेश्चन इसमें से मिल ही जाए। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन कर लेते हैं, इनमें से कौन वर्तमान राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्षा हैं? एक मिनट रुकिए। हाँ, इनमें से कौन वर्तमान राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्षा अध्यक्षा हैं? तो वो हैं रेखा शर्मा। तो वर्तमान में रेखा शर्मा राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्षा हैं। और रेखा शर्मा जी कहाँ की रहने वाली हैं? ये हरियाणा की रहने वाली हैं। तो इसी तरीके के फैक्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन देखने के लिए मैंने देखे हैं, कई बार ही आए हैं। और हाँ, वैसे ये बता दूं, ये सारा पूरा का पूरा थर्टी क्वेश्चन जो है ये फैक्ट्स वाले क्वेश्चन है। वैसे जो सीटेट में एग्जाम आता है, अगर आप फर्स्ट टाइम देने जा रहे हैं EVS का, उसमें पंद्रह क्वेश्चन फैक्ट्स रिलेटेड होते हैं और पंद्रह क्वेश्चन उसमें EVS की पेडागॉजी के आते हैं। पूरे थर्टी के थर्टी फैक्ट रिलेटेड नहीं आते हैं। उस तरीके का वीडियो हमारे चैनल पे ऑलरेडी है, हम आपको उसका भी लिंक दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अभी आप ये क्वेश्चंस कर लीजिए, ठीक है। तो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, जल्दी जल्दी करते हैं जिससे आपके एग्जाम के लिए फ़ायदा रहे। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है? तो लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है? राष्ट्रपति। अब इसके और फैक्ट्स भी पढ़ लीजिए, क्या पता घुमा फिरा के क्वेश्चन इसमें से आ जाए। राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक होता है। राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है तथा प्रधानमंत्री के परामर्श से वह अन्य मंत्रियों की भी नियुक्ति करते हैं। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक राष्ट्रपति के द्वारा ही आहूत की जाती है और राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकते हैं तथा संसद की संयुक्त बैठक बुला सकते हैं। तो देखिए, राष्ट्रपति के थ्रू ही लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक आहूत की जाती है। और बाकी जो भी फैक्ट्स हैं आप इनको एकदम पढ़ लीजिए, क्योंकि इतनी सारी शिफ्ट्स में क्वेश्चन बन रहे हैं, मतलब पेपर बन रहे हैं, तो कोई भी फैक्ट से इधर उधर रिलेटेड क्वेश्चन दे सकते हैं, जैसा देखने के लिए मिल रहा है। बाकी आपको पता ही है पिछले साल के जो क्वेश्चंस हैं, पहले जो भी आए हैं उनसे रिलेटेड बहुत ही सारे क्वेश्चंस देखने के लिए मिल रहे हैं, ठीक है। तो देखिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ऐसा ये इस टाइप का क्वेश्चन देखने के लिए बहुत मिलता है। संविधान के, एक मिनट।
संविधान के किस भाग में पंचायती राज राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? तो संविधान के नौवें अनुच्छेद और दो सौ सैंतालीस तथा अनुसूची 11 यानी कि अनुसूची 11 में पंचायती राज्य व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। तो ये इसके तीन फैक्ट्स हैं और तीनों से ही क्या पता कुछ अनुच्छेद पूछ ले, क्या पता अनुसूची पूछ ले और क्या पता आपसे यही क्वेश्चन पूछ ले। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अब देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन का संबंध है। देखिए चौहत्तरवें संविधान संशोधन का मतलब किससे है? ग्रामीण स्थानीय स्वशासन से, शहरी स्थानीय स्वशासन से, राष्ट्रपति की शक्तियों से या संसद की शक्तियों से। तो इसका आंसर क्या होगा? बी। चौहत्तरवें संविधान संशोधन का संबंध है शहरी स्थानीय स्वशासन से। अब इसके और फैक्ट्स देख लेते हैं। चौहत्तरवें संविधान संशोधन का संबंध शहरी स्थानीय स्वशासन से है। इस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा शहरी स्थानीय निकायों को संवैधानिक स्थिति एवं सुरक्षा प्रदान की गई है। ठीक है, समझ आ गया होगा। तो एकदम ध्यान से पढ़ते चलिए, जो कि एक भी क्वेश्चन फ्रेंड्स आपका छूटे ना और इसी बार ही आप अपना सीटेट क्लियर कर पाएँ। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं जल्दी जल्दी। अभी देखिए, रुकिए एक मिनट। किस गैस की वर्षा के पानी में घुलने से, सॉरी, किस गैस के वर्षा के पानी में घुलने से वर्षा का पानी अम्लीय हो जाता है, एसिडिक। ठीक है, तो hydrogen peroxide, nitrogen monoxide, carbon monoxide, sulphur dioxide. तो बताइए क्या है इसका आंसर? हाँ बताइए। ठीक है, इसका आंसर है, आपको देख लीजिए, इसका आंसर है डी। तो सल्फर डाइऑक्साइड जो होती है, एक मिनट नीचे इसका फैक्ट भी देख लेते हैं। सल्फर डाइऑक्साइड SO2 gas के वर्षा के पानी में घुलने से वर्षा का पानी एसिडिक यानी कि अम्लीय हो जाता है। ऐसी वर्षा अम्लीय वर्षा कहलाती है, कभी आपने पढ़ा भी होगा पहले। अम्ल वर्षा जलीय व स्थलीय दोनों प्रकार के जीवों को प्रभावित करती है। यह इमारतों तथा स्मारकों को भी हानि पहुंचाती है। इसके अलावा परितंत्र, मृदा, कृषि, पाइपलाइन के क्षरण, भूमिगत जल स्रोत पर भी यह प्रभाव डालती है। मथुरा तेल शोधक कारखाने से सॉरी कारखाने से निकलने वाली SO2 यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड गैस ही आगरा के ताजमहल की तबाही का कारण बनी हुई है। देखो क्वेश्चन एक था बट फैक्ट्स कितने सारे हैं, यही चीज़ इसीलिए मैं आपको ये क्वेश्चंस कराना चाह रही थी कि आपको इतने सारे फैक्ट्स मिल जाएं एक ही क्वेश्चन से, और थर्टी क्वेश्चन करेंगे, मेरा तो मानना है थर्टी करेंगे आपको सिक्सटी सिक्सटी क्वेश्चन आपके ऑटोमेटिकली मिनिमम कवर हो जाएंगे। ठीक है, तो ध्यान से करते चलिए और अपना एक भी क्वेश्चन छोड़कर मत आइए, गलत मत करके आइए। भारतीय संविधान में विधि का शासन विचार कहाँ से लिया गया है? इस तरीके के क्वेश्चंस बहुत आते हैं। भारतीय संविधान में विधि का शासन विचार इंग्लैंड से लिया गया है, ठीक है, याद रखिएगा विधि का शासन, ठीक है। इसके बाद लोकसभा के चुनाव हेतु अधिसूचना कौन जारी करता है? तो सबको पता होगा, लोकसभा के चुनाव हेतु अधिसूचना जो जारी करता है वो भारत का निर्वाचन आयोग होता है, यानी कि इलेक्शन कमीशन, जो कि आपने बहुत बार सुना होगा ये वर्ड, ठीक है। इसके बारे में पर फैक्ट्स पढ़ लेते हैं, क्या पता ये क्वेश्चन ना के उससे रिलेटेड कुछ आ जाए। लोकसभा के चुनाव हेतु अधिसूचना भारत का निर्वाचन आयोग जारी करता है। और भारत में निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई? देखिए कितना महत्वपूर्ण चीज इसमें कवर हो रही है, 25 जनवरी 1950 को हुई थी, ठीक है। यह एक स्थायी संवैधानिक निकाय है। इसका प्रमुख कार्य मतदाता सूचियों को तैयार करवाना होता है, राजनीतिक दलों को आरक्षित चुनाव चिन्ह प्रदान करना, चुनाव कराना, राजनीतिक और राजनीतिक दलों के लिए आचार संहिता तैयार करवाना। देखिए क्वेश्चन एक बट फायदे अनेक, ठीक है। अब देखिए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फिर भी अगर आपको किसी भी चीज़ से रिलेटेड कोई कंफ्यूजन होता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। किसी भी चीज़ को अपने मन में मत रखिएगा कंफ्यूज होके कि ये भाई ये पूछें या ना पूछें, अपनी पढ़ाई से रिलेटेड, ठीक है। लोकसभा की कार्यवाही के प्रथम घंटे को कहा, क्या कहा जाता है? तो लोकसभा की कार्यवाही के प्रथम घंटे को क्या कहा जाता है? सार्वजनिक काल, विशेष अधिकार काल, शून्य काल या प्रश्न काल। तो इसका आंसर है सामने ही दिख रहा है प्रश्न काल। देखिए इन क्वेश्चंस को इन सब चीज़ों के साथ लाने का एक ही उद्देश्य है कि आपके साथ बहुत सारे फैक्ट्स हम शेयर कर पाएँ, जिससे आपका कुछ ना कुछ बेनिफिट हो पाए, ठीक है। तो इसके फैक्ट्स पढ़ लीजिए, क्योंकि हो सकता है कुछ और पूछ ले। लोकसभा की कार्यवाही के प्रथम घंटे को प्रश्नकाल कहा जाता है, ये तो पढ़ लिया। संसद का पहला घंटा प्रश्नकाल के लिए होता है। इस दौरान सदस्य क्या करते हैं? प्रश्न पूछते हैं और सामान्यतः मंत्री उत्तर देते हैं। प्रश्न कितने तरीके के होते हैं? तीन तरीके के होते हैं लोकसभा की कार्यवाही के प्रथम घंटे में पूछने वाले। तारांकित होते हैं, अतारांकित होते हैं तथा अल्प सूचना वाले होते हैं। तो हो सकता है इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आ जाए, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, अगर कुछ कंफ्यूजन हो तो बताइएगा। वर्षा जल संग्रहण क्या है? वर्षा का जल संग्रहण क्या है? इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखते हैं। प्रयुक्त जल का संग्रह और भंडारण, वर्षा जल का जमाव और भंडारण, पानी का वितरण या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो वर्षा जल संग्रहण क्या है? वर्षा जल का जमाव और भंडारण होगा, सीधे सीधे दिख रहा है उसमें वर्षा के जल से है। तो कभी कभी इजी क्वेश्चन आ जाते हैं और हमको लगता है कि शायद इसका ये नहीं होगा, बट वही होता है। तो इस चीज़ पहले भी मैंने बताया है कि बस आप थोड़ा सा अपना माइंड यूज करेंगे, सही से सोचेंगे, आपके क्वेश्चंस हो जाएंगे। तो इसके फैक्ट्स पढ़ लीजिए।
वर्षा जल का जमाव और भंडारण वर्षा जल संग्रहण कहलाता है। ठीक है, धरती पर पानी का मुख्य स्रोत क्या है? वर्षा का जल है। वर्षा का जल धरती पर गिरकर विभिन्न रास्ते अपनाता है और वर्षा के जल का कुछ भाग मिट्टी के कणों एवं पेड़ पौधों की जड़ों से चिपककर उनकी वृद्धि में सहायक होता है, सॉरी सहायक होता है। भूजल स्तर को ऊंचा उठाने के लिए वर्षा का पानी गड्ढों या तालाबों में एकत्रित करना चाहिए। इससे भूजल का पुनर्भरण होता है, पुनर्भरण होता है। ठीक है, मतलब वाटर सेविंग की ही एक पूरी तरीके से ये टेक्निक बताई जा रही है। ठीक है, और वैसे हमें वाटर सेव करना भी चाहिए डेली लाइफ में भी। ठीक है, देखिए ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत आता है और शायद आपने पहले भी पढ़ा हो। भारतीय गैंडा कहाँ संरक्षित है? तो भारतीय गैंडा कहाँ है? काजीरंगा नेशनल पार्क में। देखिए कॉर्बेट है इसमें, बांदीपुर है, गिर नेशनल पार्क है। तो भारतीय गैंडा कहाँ है? काजीरंगा, ठीक है, नेशनल पार्क में है। अब इसके और फैक्ट पढ़ लीजिए। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम राज्य में स्थित है। यह उद्यान एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है क्योंकि यह उद्यान एक सींग वाले गैंडे को संरक्षित करता है। ठीक है, तो पता चल गया काजीरंगा असम में है और एक सींग वाले गैंडे को के लिए प्रसिद्ध है क्योंकि ये एक सींग वाले गैंडे को संरक्षित करता है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, इसी तरीके के क्वेश्चंस मैंने देखे हैं और हो सकता है इस बार भी आपको देखने के लिए मिलते रहें। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ध्यान से पढ़ते रहिएगा सारी चीज़ों को। निम्न में से कौन सा प्रथम क्रम, कौन सा क्रम पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा प्रवाह के संबंध में सही है? तो इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से समझिएगा। वैसे हो सकता है कुछ लोगों ने पहले पढ़ा भी हो, बट फिर भी ध्यान से समझ लीजिए। उत्पादक, अपघटक, उपभोक्ता, अपघटक, उपघाट, सॉरी उपभोक्ता, उत्पादक, उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक, उपभोक्ता, उत्पादक, अपघटक। ठीक है, अब देखिए इसको समझिए। इसका आंसर है वैसे सी, उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक। ठीक है, पारिस्थितिक तंत्र में जो हमारा ये हमारा एनवायरनमेंट है सारा, ऊर्जा प्रवाह के संबंध में सही है। देखिए इसको थोड़ा समझ लीजिए। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा प्रवाह के संबंध में सही क्रम है उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। ठीक है, उत्पादक तथा उपभोक्ता स्तर पर ऊर्जा की मात्रा निरंतर कम हो रही है। ठीक है, यह वृक्षों तथा कुछ जीव जंतुओं की कम होती संख्या के कारण है। ठीक है, तो पहले उत्पादक आता है, फिर उसका उपभोक्ता आता है, फिर उसका अपघटक आता है। ये समझ आ गया होगा और बाकी अगर नहीं समझ आया हो तो बताइएगा। ठीक है, क्योंकि ये पूरा क्वेश्चन पे रिलेटेड वीडियो है इसलिए ज़्यादा हम कंसेप्ट में नहीं जा रहे हैं, फिर वो वीडियो कंसेप्ट रिलेटेड हो जाता है और क्वेश्चंस के लिए बहुत लॉन्ग वीडियो हो जाती है आपके लिए। कौन सी ग्रीन हाउस गैस वातावरण में सबसे अधिक मात्रा में उपस्थित रहती है? तो देखिए बहुत महत्वपूर्ण है।
प्रोपेन, एथेन, कार्बन डाइऑक्साइड या मैथेन? तो है कार्बन डाइऑक्साइड, इसका है सी। कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है, एक इसका फॉर्मूला देख लीजिए, CO2 होता है। गैस एक ग्रीन हाउस गैस है जो वातावरण में सबसे अधिक मात्रा में उपस्थित रहती है। यह मानवीय क्रियाकलापों द्वारा उत्सर्जित होती है, आप जानते ही हैं, जो सूर्य से आने वाली लघु विकिरण को तो पृथ्वी पर आने देती है, किंतु पृथ्वी से वापस लौटने वाली दीर्घ विकिरण को अवशोषित कर लेती है। इससे क्या होता है, इस प्रकार <coughs> पृथ्वी की सतह पर ऊष्मा बनी रहती है और जिसे ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है। देखिए इसमें ग्लोबल वार्मिंग भी पूरा कवर हो गया, क्योंकि सीटेट में क्या होता है, फैक्ट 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 दे देते हैं चार पांच और उसमें से एक रॉन्ग होता है, क्या पता कभी कभी सारे भी ठीक होते हैं, तो उससे रिलेटेड होते हैं। फिर आपको बताना होता है कि इसमें सारे फैक्ट सही हैं या दो सही हैं या तीन सही हैं, चार सही हैं, तो ऐसे हो जाता है। इसीलिए फैक्ट्स को कवर करना बहुत ज़रूरी है। एक भी फैक्ट, क्योंकि उसमें सारे नियर बाई होते हैं, पता ही नहीं चलता है कि कौन सा सही है कौन सा गलत है, पता चलता है, ऐसी बात नहीं है, पढ़ के जाते हैं तो पता ही चलता है, थोड़ा सा आप सोच लेंगे अपने आप आइडिया होगा। ठीक है, आ गया होगा ये क्वेश्चन समझ में। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव कर रहे हैं। देखिए ये वीडियो होने ही वाला है, अच्छे से करिए इसको। हाँ, आपको एक बात बोलना चाहेंगे, अगर हमारे चैनल के कंटेंट अगर आपको अच्छे लगते हैं, आपको लगता है कि हमारे कंटेंट बेनिफिशियल लगते हैं, आपको पसंद आते हैं, तो हमारे जो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए एक मिनट, और वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जिससे आपके साथ साथ अगर आपको भी हेल्पफुल हो रहा है तो और लोगों को भी हेल्प हो सके इन सब चीज़ों की। ठीक है, तो सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करते रहिए और वीडियोस के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपके लिए बेनिफिशियल रहेंगी, हमारा मानना ऐसा है और आप भी देखेंगे। ठीक है, इस वर्णक की उपस्थिति के कारण पौधे हरे होते हैं। ठीक है, तो वैसे भी अभी मैंने एक वीडियो डाला था, छोटा सा पब्लिश किया था दो तीन दिन पहले, क्लोरोफिल से रिलेटेड था, तो आप उसको देख लीजिएगा, वो भी बहुत अच्छा क्वेश्चन। क्लोरोफिल वर्ण, तो आपको पता है पौधे हरे किस वजह से होते हैं, क्लोरोफिल की वजह से, कैरोटीनॉइड की वजह से नहीं, लाइकोपोइन की वजह से, लाइकोपीन की वजह से नहीं, एंथोसायनिन की वजह से नहीं। वैसे मुझे पता है आपको इसका आंसर पता है क्लोरोफिल, बट फैक्ट्स देख लीजिए। और क्लोरोफिल वर्णक की उपस्थिति के कारण पौधे हरे होते हैं। क्लोरोफिल वर्णक मुख्यतः हरित लवक नामक पादप कोशिकांग में पाया जाता है। ठीक है, तो फैक्ट रिलेटेड आ गया, तो भाई तीन चार फैक्ट्स तो हम पढ़ के जा ही रहे हैं, आ जाएगा तो हम कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए क्लोरोफिल बहुत ही आवश्यक है और पौधे की जिन कोशिकाओं में क्लोरोफिल उपस्थित होता है केवल वे ही प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कर पाती हैं। बहुत ध्यान से पढ़ लीजिए। चलिए एक क्वेश्चन आपसे पूछती हूँ कि क्लोरोफिल में कौन सी धातु पाई जाती है, मतलब क्लोरोफिल के अंदर कौन सा मेटल पाया जाता है।
तो आप मुझे बताइए अगर आपको पता है। और वैसे अगर जो हमें फॉलो कर रहे होंगे तो इसका एक छोटा सा वीडियो है, इससे पहले ही जाके वहाँ देख लीजिए, थोड़ी सी और नॉलेज मिल जाएगी और एक भी चीज़ छूटेगी नहीं, ठीक है। जाके देखिएगा, हम्म, और बताइएगा भी कमेंट करके कि कौन सी धातु पाई जाती है। नहीं पता चले तो उस वीडियो को देख लीजिए पीछे जाके, हमारे चैनल की लिस्ट में जब आप वीडियोज़ में जाएंगे वहीं पे आपको दिख जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो क्वेश्चंस भी आए हुए हैं और हो सकता है कि आ जाए इस बार भी, ठीक है। मानवीय गतिविधियां, नेक्स्ट क्वेश्चन, मानवीय गतिविधियां जो पृथ्वी पर जलवायु परिवर्तन के लिए जिम्मेदार हैं वो कौन सी हैं? वनों को जलाना, कृषि क्रियाकलाप या एरोसोल कैन का उपयोग या उपयुक्त सभी। तो मानवीय गतिविधियां जो पृथ्वी पर जलवायु परिवर्तन के लिए जिम्मेदार है, तो कुछ लोगों को लगेगा ये जो कृषि क्रियाकलाप है इससे क्या है भाई, कृषि क्रियाकलाप से भी तो जलवायु परिवर्तन होता है, होता है कि नहीं? अच्छा होता है बुरा होता है वो तो आपको मतलब ये तो इसने नहीं कहा। हम्म, तो वनों को जलाना, कृषि क्रियाकलाप बहुत सारे होते हैं, उसमें भी जलाते हैं बहुत सारी चीज़ों को, तो अच्छा बुरा दोनों ही होता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि जब अभी पराली वगैरह जलती है तो वो भी एक कृषि क्रियाकलाप में ही आ जाता है। तो अब पढ़ लेते हैं इसके फैक्ट्स को। एरोसोल कैन का उपयोग करना मानवीय गतिविधियां हैं जो पृथ्वी पर जलवायु परिवर्तन के लिए जिम्मेदार हैं। इन मानवीय गतिविधियों से वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण जैसी घटनाएं पर्यावरण में घटित होती, ठीक है, जिससे मानव तथा जीव जंतु दोनों प्रभावित होते हैं। तो कृषि क्रियाकलाप से मीनिंग वो है, वो कृषि से रिलेटेड क्रियाकलाप जिनसे हमारी जलवायु प्रभावित होती है, ठीक है, जिससे हमें नुकसान होता है। तो ऐसी बहुत सी क्रियाकलाप है, एक मैंने पराली का बता दिया, बाकी आप मुझे बताइए कौन कौन से ऐसे कृषि क्रियाकलाप होते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, जो कि हम सबको पता चल सके, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा, ध्यान से करिएगा, ठीक है। यूफोर्बिएसी फैमिली की कौन सी फसल बायोडीजल उत्पन्न करने के लिए जानी जाती है? तो ये क्वेश्चन भी कई बार ही आया हुआ है। Jatropha, candle nut tree, copper leaf, sarpagandha. तो क्या है? ए जठोफा। तो जठोफा क्या है? यूफोर्बिएसी फैमिली की फसल है जिससे बायोडीजल उत्पन्न की जाती है। इस पादप से प्राप्त होने वाले बीजों से 25 से 30% तक तेल निकाला जा सकता है। इस तेल से कार आदि चलाई जा सकती हैं, इसलिए बायोडीजल पौधा कहा जाता है। इसीलिए इसको क्या कहा जाता है भाई? बायोडीजल पौधा कहा जाता है। काकीनाडा आंध्र प्रदेश में देश का पहला बायोडीजल संयंत्र लगाया गया है। देखिए क्वेश्चन एक वही कहते हैं फायदे अनेक, ठीक है। एक क्वेश्चन के अंदर इतनी सारी चीजें आपको मिल गई हैं कि भाई इसके रिलेटेड कोई भी शायद क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चन आए शायद से आपसे रहे, ठीक है। इसीलिए कहते हैं पूरे वीडियो को देखिए, अच्छे से पढ़िए, क्योंकि ये सिर्फ क्वेश्चंस रिलेटेड वीडियो है, पूरी डेडिकेटेड वीडियो है। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिला होगा, ठीक है। तो अब इस वीडियो को, इस वीडियो का जो सेकंड पार्ट है वो आपको ये नीचे कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, फर्स्ट कमेंट में, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। और ये अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। हमारे साथ बने रहिए और इसी बार अपना CTET का एग्ज़ाम क्लियर करके।